तीसरे चरण का मद्दान, किसके लिए बने का फल्दान? यूपी की दस सीटे बदलेंगे फ्रत्याशी की किस्मत? मैंपुरी का हाल किसके सर्थ पर सजेगा ताज? रिवायत क्या बदल देगी मैंपुरी की सिया से? देश भर में लोक सभाचुनाओ के महापर्व को मनाया जा रहा है जिसमें आज देश भर के भीतर 11 राज और केंद्र शाशिक प्रदेश की 93 सीटों पर मद्दान हो रहा है जिसमें असम, बिहार, 36, गोवा, गुजरात, कन्नाटक, मध्यपरदेश, महारास्ट, पश्यम बंगाल, दादरानागर हवेली, दामनीव और उत्तर प्रदेश के 10 सीटें शामिल हैं जिसमें बात हम उत्तर प्रदेश की इनहीं दा सेटों में बनी होट सीट मैनपुरी की करेंगे कहते हैं कि उचाईयों को हासिल यूँ परिंदे करते तो आज आसमा के बादशा न होते मैनपुरी शहर जो कला और किले के लिए मशूर के साथ सियासत के गड़ में एकता का सिंबल बनते हुए भी यूही दिखाई देता है जहां मैनपुरी सीट की उचाईयों को सपा सन 1996 से अपने नाम करे हुए है जिस पर अपना कबजा करने के लिए भाजपा इतनी नलायत हुटने के बाद भी इस सीट को अभी तक हासिल नहीं कर पाई है वो भी तब जब देश में मोदी लहर की फिजा चल रही हो लेकिन इस बार यह चुनाओ प्रथा का हाँख छोड़ सियासत को बगलेगा क्योंकि इस सीट को लेकर रिवायते बहुत हैं लेकिन जनता भी साइलेंट है प्रात्मिक्ता बतौर जनता किसको देख रही है यह भी सीट पर ज्यादा प्रतिश्यत में होने वाले मद्दान इसको सुनिश्यत करेंगे जहां भाच्वा की ओर से कांटे की टकर देने वाले योगी सरकार के मंतरे जयवीर सिंग अपनी किस्मत को अजमा रही है लेकिन तीन दशकों से यहां सपा की साइकिल के आगे कमल अपनी खुश्बू को बिखेर नहीं पाया है यह विरासत बनाम रिवायत की जंग को बरकरार रखा है मैन पूरी एक ऐसी सीट है जिसे सपा की मजबूती से ज्यादा नेता जी की कर्म भूमी और उनको धर्ती पुत्र के लाने का मौका देती है समाजवादी पार्टी दावा ठोकती है कि यह सीट मात्र गड़ ही नहीं बलकी यह आंके विकास के नयाब लकीरे सपा राज में ही खिची है यहां कि जन्ता नेता जी से बेंतेहा महबबत करती है और यही वज़ा है कि नेता जी के नाँ होने पर भी यह सीट उनकी बहुके नाम होगी लेकिन जब हम भाजपा की बात करते हैं तो मोधी गारंटी पर हो रहे चुनाओं तीन देशक की जग में जीत क्या भाजपा की करा पाएंगे या नहीं यह भी देखना दिलचस्प रहेगा क्योंकि जहां BJP का नारा है अपकी बार 400 पार का तो दूसरी और उन सीटों को अपने नाव करना जहां विपक्ष मोधी लहर के आगे भी उनके खेमे में जाने नहीं दिया मैनपुरी की जाती सम्मी करण को समझें तो पिछड़ी वोटर की यहां स्यादा बहुलता है शाक और ठाकूर वोटर भी अच्छी खासी तदात में है यादव मद्दाता यहां तक्रीबन 3.5 लाग के आसपास है ठाकूर मद्दाता यहां पर 1 लाग के 50 अजार तक्रीबन ह ब्रामण वोटर की बात करें तो 1 लाग 20 अजार के पास हैं बाकी फिर अन जाती के लोग भी अच्छी खासी जन संख्या में यहां पर हैं उस हिसाब से देखा जाए तो कांटे की टक्कर इस सीथ पर होना स्वभाविक है और यहां मद्दान सुनिशित करेंगे कि अपकी ब झाल झाल